Hello and welcome back. मेरा नाम है प्रिया और आज ये वीडियो आपके लिए होने वाली है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट। अगर आप भी इस साल boardexam देने वाले हैं तो इस वीडियो को आप लास्ट तक ज़रूर देखें, क्योंकि इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि boardexam के आंसर शीट कैसे Check होती हैं और किस तरह आप आंसर लिखें ताकि आपके नंबर कटने के चांसेस कम हो जाएं। चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। इससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो मैं बता दूं आपको कि इस चैनल पर इसी टाइप के बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव वीडियोस मैं अपलोड करती रहती हूँ, तो आप इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को भी प्रेस करें। चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। एग्ज़ाम ख़त्म होने के बाद सभी आंसर शीट को कलेक्ट किया जाता है और Check करने के लिए डिफरेंट डिफरेंट सेंटर्स पर भेज दिया जाता है। अब आंसर शीट को Check करने के लिए Board देश भर के सेंटर्स पर इसे भेजता है और अलग-अलग स्कूल के एक्सपीरियंस टीचर्स को एलोकेट किया जाता है। अब इस हिसाब से हर टीचर को पर Copy कुछ रुपए मिल जाते हैं। आपकी आंसर शीट का जो पहला पेज है जिस पे आप नेम, रोल नंबर वगैरह लिखते हैं, उस पेज को वहाँ से हटा दिया जाता है और रिप्लेस कर दिया जाता है एक सीक्रेट कोड से। अब ये सीक्रेट कोड क्या है, ये सिर्फ Board के स्टाफ को ही पता होता है। इस प्रोसेस से Board ये इंश्योर करता है कि कोई भी टीचर डिसऑनेस्ट या पार्शियल ना हो नंबर देते वक्त। आंसर शीट Check करने के लिए टीचर्स को मार्किंग स्कीम भी दी जाती है। जी बिल्कुल, आंसर शीट Check करने के लिए हर टीचर को एक मार्किंग स्कीम दी जाती है। इस मार्किंग स्कीम में हर एक क्वेश्चन के आंसर के लिए आंसर की या वैल्यू पॉइंट अवेलेबल होते हैं। आंसर शीट को Check करते वक्त जिस आंसर में ये सारे आंसर की या वैल्यू पॉइंट मौजूद होते हैं, उन आंसर को एग्जामिनर पूरे नंबर देता है। आंसर में हर स्टेप्स के मार्क्स होते हैं। जी, आंसर में आपके हर स्टेप के मार्क्स होते हैं। कई स्टूडेंट्स को ये डाउट रहता है, क्या मेरा फाइनल आंसर गलत हो जाए तो मेरे पूरे नंबर कट जाते हैं या स्टेप के मार्क्स होते हैं या नहीं। तो मैं ये इंश्योर करना चाहती हूँ कि आपके हर स्टेप्स के मार्क्स होते हैं। अगर आपका फाइनल आंसर गलत हो जाता है किसी कैलकुलेशन की वजह से तो भी आपके पूरे नंबर नहीं कटेंगे, आप बिल्कुल निश्चिंत रहिए। सीबीएसई जैसे Board में हर आंसर की स्टेप मार्किंग होती है। पूरे नंबर पाने के लिए आपको ये इंश्योर करना बहुत ज़रूरी है कि आपने अपने आंसर्स में सभी ज़रूरी स्टेप्स लिखे हों और कोई भी इंपॉर्टेंट स्टेप आपसे मिस ना हुआ। जिस आंसर में आंसर की या वैल्यू पॉइंट का कुछ हिस्सा नहीं होता तो टीचर उस आंसर में पूरे नंबर नहीं देता है, कुछ नंबर काट सकते हैं। ठीक है, चलिए एक एग्जांपल से समझते हैं। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, ये क्लास ट्वेल्थ का मैथ का सैम्पल पेपर है। अगर आप क्वेश्चन नंबर सिक्स को ध्यान से देखें तो यहाँ साफ-साफ पता चलता है कि जो रेड, ग्रीन या ब्लू कलर में हाईलाइट किए हुए स्टेप्स हैं, इन स्टेप्स की मार्किंग स्कीम ऑलरेडी अवेलेबल है। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे मार्क्स दे रखा है अगर आपने इसमें से कोई भी स्टेप मिस कर दिया तो आपके नंबर कटने के चांसेस हैं। आपने इन सभी स्टेप में से कोई भी स्टेप मिस कर दिया तो आपके उस हिसाब से नंबर कट सकते हैं। अब कई सारे स्टूडेंट बोलते हैं कि क्या फाइनल आंसर सही होगा तो पूरे नंबर मिल जाएंगे? जी बिल्कुल, फाइनल आंसर सही होगा तो आपको नंबर मिलेंगे, लेकिन आपको पूरे स्टेप्स का ख्याल ज़रूर रखना होगा, पूरे स्टेप्स आपको अच्छे से ज़रूर लिखना होगा। अगर मान लीजिए आपका फाइनल आंसर गलत चला जाता है या किसी वजह से कुछ एक आध नंबर आगे पीछे आ जाता है या कोई न्यूमेरिकल क्वेश्चन है जिसका फाइनल आंसर आपका कुछ और आ रहा है और रियल में कुछ और है, तो इस सिचुएशन में आपके पूरे नंबर नहीं कटेंगे। बी रिलैक्स, इसमें आपके पूरे नंबर नहीं कटेंगे। हाँ, आपकी कैलकुलेशंस के आधे एक नंबर कट सकते हैं। सो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसे अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें और उन्हें भी बताइए कि किस तरह सीबीएसई की कॉपियाँ Check होती हैं। और इस तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you.